Hi everyone, welcome to Sleepy Classes. Guys कैसे हैं आप सब? होपफुली आप अपने घर में सब अच्छे होंगे। तो गाइस अच्छे रहिए, ध्यान रखिए अपना। एंड गाइस आज हम डिस्कस करेंगे ECONOMICS से 10 क्वेश्चंस। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है consider the following statement. First statement है higher growth in GDP and population can occur together. Second है per capita income always decreases with high population growth. Video को पोज कीजिए, ठीक है जी, इस क्वेश्चन की स्टेटमेंट ध्यान से देखिए और इस, इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कीजिए। चलिए होपफुली अभी तक आपने इसका सही आंसर मार्क किया होगा। गाइस इसका सही आंसर है सी। बोले तो दोनों ही स्टेटमेंट आपकी सही हो जाएंगी, ठीक है। देखिए हाई पॉपुलेशन ग्रोथ के अकॉर्डिंगली अगर हम देखें तो हमेशा से ही पर कैपिटा इनकम डिक्रीज होती है, ठीक है, पर पर्सन इनकम या फिर पर कैपिटा इनकम, और higher growth in GDP and population can occur together, ठीक है। तो दोनों ही स्टेटमेंट आपकी सही हो जाएगी। एक बार इसको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन में देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर high population growth as income per person decrease, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Fiscal drag expresses the impact of inflation on which of the following. ध्यान से समझिए, फिस्कल ड्रैग, ठीक है, और इसके अकॉर्डिंगली ऑप्शन देख लेते हैं एक बार। ए ऑप्शन है फिस्कल डेफिसिट, बी है tax revenue and GDP, C है ब्लैक मनी एंड डी है इन्वेस्टमेंट। मैं एक बार फिस्कल ड्रैग को समझा देता हूँ, देन आप इस क्वेश्चन का आंसर मार्क कीजिएगा। फिस्कल ड्रैग होता है, इसको ईजी लैंग्वेज में समझते हैं। मान लो कि आप गवर्नमेंट जॉब कर रहे हो और आपकी सैलरी है 5 लाख पर एनम, ठीक है, और, अ, 5 लाख पर एनम आप सैलरी पर 5% टैक्स दे रहे हो, ठीक है। और जब अगर आप बजट्स देखते हो तो बजट में हमेशा से टैक्स स्लैब आती है, ठीक है, और हमारे फाइनेंस मिनिस्टर अनाउंस करते हैं कि 2021 की तो बड़ी नहीं थी टैक्स स्लैब क्योंकि कोविड नाइन्टीन क्राइसिस चल रहा था, ठीक है। तो चलो ऐसे एग्जाम्पल के तौर पे हम ले लेते हैं कि 5 लाख पर 5% की टैक्स स्लैब है, ठीक है, और मान लो कि हमारी गवर्नमेंट ने 8th पे कमीशन लागू कर दिया, 7th पे कमीशन तो हो ही गया, चलो 8th पे कमीशन लागू कर दिया, और इस कंडीशन में आपकी सैलरी भी बढ़ गई। अगर आपकी सैलरी यहाँ पर 7 लाख होगी तो आप यहाँ पर न्यू टैक्स स्लैब में एंटर कर जाओगे। 5% पहले दे रहे थे आप और आपकी सैलरी बढ़ी है 2 लाख, लेकिन आप न्यू टैक्स स्लैब में जब एंटर करोगे तो आप डायरेक्ट कितना टैक्स, अ, दोगे, 10% का, ठीक है। यही एक तरह से क्या है, फिस्कल ड्रैग, ठीक है। Income of the person increases and he falls under a new tax slab, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली सही आंसर क्या हो जाएगा, टैक्स रेवेन्यू एंड जीडीपी। एक बार एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन में इसको देख लेते हैं। देखो fiscal drag is a concept where inflation and earning growth may push more tax payer into higher tax bracket. यहाँ टैक्स ब्रैकेट क्या थी, 5%, एक तरह से आप एंटर कर चुके हो हाई टैक्स ब्रैकेट में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है when the RBI wants to inject liquidity into ECONOMY it may adopt the following. तो 4 स्टेटमेंट है, एक बार देख लेते हैं कि अगर हमारी आरबीआई चाहती है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया चाहता है हमारी ECONOMY में पैसा इंजेक्ट करना, ठीक है, लिक्विडिटी को इंजेक्ट करना, तो कौन सी कंडीशन इसके अकॉर्डिंगली सही हो जाएगी। फर्स्ट स्टेटमेंट है buy the government securities from the bank, second है enter into reverse repo operation, ठीक है, थर्ड है raise cash reserve ratio and D है रिड्यूस एसएलआर।
ठीक है जी। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन डिस्कस डिस्कस करने से पहले बता दूँ, इतना आप इस क्वेश्चन का सही आंसर सोचिए। गाइस, इकोनॉमिक्स के जो लेक्चर्स हैं आप सर्च कर सकते हो, जो हमारा यूपीएससी पीसीएस का चैनल है Sleepy Classes, ठीक है। जस्ट आपको यूट्यूब पे सर्च करना है Sleepy Classes, ठीक है जी, और या आप Sleepy Classes स्पेस डाल के इकोनॉमिक्स लिख सकते हो, वहाँ पर आपको इकोनॉमिक्स के लेक्चर मिल जाएंगे और जितने भी आपके डाउट्स रहते हैं इकोनॉमिक्स में वो डेफिनेटली क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो आपको जस्ट सर्च करना है, ठीक है। और ये जो हमारा चैनल डेफिनेटली आप सब जानते होंगे यूपीएससी एंड पीसीएस के लिए, ठीक है, यहाँ पर आपके जितने भी डाउट्स हैं इकोनॉमिक्स के वो डेफिनेटली क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। और चलिए अभी क्वेश्चन पर आते हैं। डेफिनेटली आपने सोच लिया होगा इसका सही आंसर क्या है। इसका सही आंसर है फर्स्ट स्टेटमेंट भी सही है एंड then आपकी यहाँ पर फोर्थ स्टेटमेंट भी सही है। अब कैसे सही है एक बार इसको देखिए। मान के चलिए जैसे हमारे देश में इस टाइम ECONOMY की हालत खस्ता है, तो इस कंडीशन में आरबीआई क्या चाहता है कि पैसा इंजेक्ट करना ECONOMY में, ठीक है। तो ऑब्वियसली वो क्या करेगा, मान लो यहाँ पर पीएनबी बैंक के पास वन थाउजेंड करोड़ रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, तो आरबीआई करेगा कि पीएनबी से ही गवर्नमेंट सिक्योरिटी मैं बाय कर लेता हूँ और ये पैसा जब मैं पीएनबी को दूंगा तो वो डेफिनेटली लोन देगा और लोगों के पास पैसा जाएगा, तो कहीं ना कहीं हमारी ECONOMY की हालत सही हो जाएगी, ठीक है। एक कंडीशन तो ये होगी, तो फर्स्ट पॉइंट आपका सही हो गया। और फोर्थ पॉइंट कैसे सही होगा, देखो आपको पता है आरबीआई कंडीशंस लगाता है सभी बैंक के ऊपर, तो आरबीआई की दो कंडीशन समझते हैं इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली। मान लो कि एनडीटीएल आरबीआई ने बोला है कि आपको हंड्रेड रुपीज़ एनडीटीएल मेंटेन करना है। एनडीटीएल क्या होता है, demand and time liability. Demand बोले तो जो हम लोग सेविंग अकाउंट करंट अकाउंट खुलवाते हैं, और टाइम लायबिलिटी बोले तो टाइम डिपॉजिट बोले तो आ, आपका फिक्स डिपॉजिट हो गया, रिकरिंग हो गया, बल्क डिपॉजिट हो गया, ठीक है। इसके अकॉर्डिंगली जो भी बैंक के पास पैसा आएगा तो आरबीआई चाहता है कि वो कम से कम सौ रुपये आए, ठीक है, ऐसे समझ लो। और ये अगर सौ रुपये आ जाता है तो आरबीआई उसके ऊपर भी कंडीशन लगाता है कि आपको कुछ पैसा तो मुझे कैश की फॉर्मेट में जमा करना है और कुछ पैसा आपको अपने पास जमा रखना है, उसको क्या कहते हैं, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो, ठीक है। कैश की फॉर्मेट में आरबीआई कहता है कि आप मुझे चार परसेंट दे दो, ठीक है। अब चार परसेंट सौ में से दे दिया तो आ, कितना बच गया, नाइन्टी सिक्स। और आरबीआई कहता है कि आप ऐसा करो, कुछ पैसा अपने पास रखो, जरूरी नहीं है वो कैश में रखो, आप लिक्विडिटी की फॉर्म में रख सकते हो, गवर्नमेंट सिक्योरिटी या फिर बॉन्ड के पेपर या किसी भी फॉर्मेट में आप रख सकते हो। मान लो कि ये रेट चल रहा है ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, तो ट्वेंटी यहाँ से और माइनस कर दो तो कितना रह गया, सेवेंटी सिक्स, ठीक है। अब सेवेंटी सिक्स जो बचा ये बैंक क्या कर पाएंगे, लोन के तौर पे जो भी यहाँ पर लेने आएगा उनको दे पाएंगे। अब हालत ECONOMY की खस्ता चल रही है और आरबीआई चाहता है कि पैसा ज़्यादा से ज़्यादा ECONOMY में इंजेक्ट कर सके, तो वो क्या करेगा, एसएलआर और सीआरआर का रेट घटा देगा, ठीक है, घटाएगा। अब सीआरआर का रेट घटाएगा, मान लो यहाँ पर दो परसेंट कर दिया, एसएलआर का रेट यहाँ पर मान लो दस परसेंट कर दिया। अब बैंक के पास कितना पैसा होगा लोन पर देने के लिए, एट्टी एट, ठीक है। तो ये अमाउंट बढ़ा, डेफिनेटली ये अमाउंट बढ़ेगा तो ये लोगों तक जाएगा और कहीं ना कहीं हमारे देश की ECONOMY सुधर पाएगी, मतलब अच्छी हो पाएगी, ठीक है, ऐसे समझ लो। तो दोनों ही कंडीशन आपको समझ में आ गई। अगर आप इसको डिटेल में समझना चाहते हो कि ये कंडीशन कैसे होती है तो डेली डोज में मेरा एक सेशन पड़ा है मॉनेटरी पॉलिसी का, उसको आप अच्छे से देखिए तो आप बहुत अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है, ये कंडीशन को। और इसकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन एक बार आप देख लेना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Which of the following statement is are correct in regard to micro finance. अब माइक्रो फाइनेंस के अकॉर्डिंगली स्टेटमेंट देखते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, micro finance is basically access to finance service to those who either do not have access to conventional banking service और have not qualified for a bank loan, ठीक है जी। सेकेंड स्टेटमेंट है RBI is prescribed a particular model the bank to provide micro finance, ठीक है। अब दोनों स्टेटमेंट में से आपको डेफिनेटली समझ में आ गया होगा कि माइक्रो फाइनेंस का मतलब क्या होता है, बट चलिए यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ, फिर आप इस क्वेश्चन को बहुत ही ईजिली अटेम्प्ट कर पाएंगे। मान लो कि एक पर्सन है रमेश भाई साहब, ठीक है, वो लोन लेना चाहता है। अब बैंक वाले कहेंगे कि नहीं आपके तो पेपर वर्क पूरे नहीं है। <clears throat> अब बैंक फ्री फंड में तो लोन देता नहीं है, कोलेटरल रखवाता है, और रमेश भाई साहब के पास कुछ कोलेटरल रखने के लिए है नहीं, या ये लोन की डिमांड ज़्यादा कर रहे हैं और कोलेटरल इनका कम है, तो बैंक मना कर देगा, ठीक है। और बैंक मना करेगा, ये मान लो कि एनबीएफसी के पास गए, अब एनबीएफसी ने ही मना कर दिया, ठीक है, तो रमेश भाई साहब किसके पास जाएंगे? और अगर मान लो कि उनको कम लोन चाहिए, माइक्रो, यहाँ पर माइक्रो वर्ड आ गया ना, तो माइक्रो की कंडीशन में तो कम ही पैसा चाहिए होगा, और उन्होंने कम पैसा कहाँ से ले लिया, एक माइक्रो फाइनेंस कंपनी से ले लिया, ठीक है। अब ये माइक्रो फाइनेंस कंपनी उनको लोन देने में सक्षम है जो लोन बैंक नहीं दे पाता, या बैंक की कंडीशन जो लोग फुल फुल नहीं कर पाते उनको माइक्रो फाइनेंस लोन देता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो आपकी सही हो जाएगी। और खैर ये बैंकिंग के अंडर तो कोई ऐसा प्रिस्क्राइब मॉडल नहीं है, तो ये सेकंड स्टेटमेंट आपकी सही नहीं होगी, ठीक है। आरबीआई का कोई ऐसा प्रिस्क्राइब्ड पर्टिकुलर मॉडल नहीं है जिसके accordingly banks micro finance loan देते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी सही है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है तो बोले तो यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। एक यहाँ पर कंडीशन है, इसको समझ लो, ये कंडीशन एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन में है, ठीक है। Micro credit extended by banks to individual is recognised as a part of their priority sector lending, no particular model has been prescribed for micro finance, ठीक है जी। इसी वजह से आपकी सेकंड स्टेटमेंट गलत है। And bank have extended freedom to formulate their own model, ठीक है। चलिए इनको एक तरह से फ्रीडम होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following steps that will result in containing inflation. मान लो कि हमारे देश में इन्फ्लेशन चल रहा है, उसके अकॉर्डिंगली ध्यान से समझो कि ये स्टेटमेंट कौन सी सही है कौन सी नहीं। फर्स्ट स्टेटमेंट है, बोले तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या कहती है, increasing cash reserve ratio, okay. Second statement decreasing SLR statutory liquidity ratio. Third है परमिटिंग Central state agencies to import duties free pulses and sugar. ठीक है, क्वेश्चन को ध्यान से समझिए, तीनों स्टेटमेंट को पढ़िए और इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कीजिए। अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन आपका सही आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, इसको ध्यान से समझिए। देखिए इन्फ्लेशन का दौर है, इन्फ्लेशन के दौर में क्या होता है, आरबीआई चाहेगा कि पैसा कम से कम आ, लोगों के पास रहे, ठीक है, और लोगों के पास ज़्यादा पैसा रहेगा तो खैर वो दिक्कत आ जाएगी। ऐसे समझ लो सबके पास दस दस लाख रुपए आ गए, ठीक है, और दस दस लाख रुपए आ गए तो आप अपनी नीड्स को छोड़कर वांट्स की ओर शिफ्ट हो जाओगे, ठीक है, तो उस कंडीशन में गवर्नमेंट को हैंडल करना मुश्किल हो जाएगा और गवर्नमेंट चाहती है आपसे पैसा खींचना, तो आरबीआई यहाँ पर कुछ अपने फार्मूले लगाएगा, ठीक है, और फार्मूले क्या है, वही यहाँ पर according to this question CR और एसएलआर से वो पैसा खींचने की कोशिश करेगा। और मान लो कि पहले सौ रुपया हम एग्जाम्पल लिया था ना, सौ रुपये एनडीटीएल अगर हुआ तो उस केस में मान लो चार परसेंट सी आर आर हुआ और S L R twenty percent हुआ, हमें अभी प्रीवियस क्वेश्चन में हमने डिस्कस किए। तो यहाँ पर बैंक सेवेंटी सिक्स रुपीज़ लेंड करने में सक्षम है, ठीक है। लेकिन अभी क्या चल रहा है, इन्फ्लेशन चल रहा है। इन्फ्लेशन के दौर में तो हम चाहते ही नहीं है पैसा लोन के तौर पर जाए, तो सी आर को बढ़ा दो, एस एल आर को बढ़ा दो, ठीक है। और सी आर को मान लो यहाँ पर टेन परसेंट कर दिया, एस एल आर को मान लो थर्टी परसेंट कर दिया। अब बैंक सिर्फ और सिर्फ कितना पैसा दे पाएंगे, सिक्सटी रुपीज़। तो कहीं ना कहीं तो इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर पाएंगे, लोगों से पैसा खींच पाएंगे, ठीक है। और अगर आ, हमारी सेंट्रल और state agencies import duty free कर देते हैं तो उस कंडीशन में भी हम कहीं ना कहीं देखेंगे इन्फ्लेशन को आ, कहीं हम आ, उसके केस में कुछ अच्छा कर पाएंगे, ठीक है। तो दोनों ही स्टेटमेंट आपकी सही हो जाएंगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Consider the following statement in regard to marginal standing facility. अच्छा, हमने बहुत अच्छे से समझा था L A F monetary policy, जो मेरी डेली डोज का सेशन है वहाँ पर हमने समझा था। आज हम इसको भी देख लेते हैं एम एस एफ को, ठीक है। अब एम एस एफ जो होता है वो हमेशा से बैंक रेट के इक्वल होता है और आज की डेट में बैंक रेट चल रहा है फोर पॉइंट टू फाइव परसेंट, ठीक है। और फोर पॉइंट टू फाइव परसेंट अगर बैंक रेट चल रहा है तो ऑब्वियसली सी आर आर और एस एल आर भी बहुत कम चल रहे होंगे। सी आर आर आपका चल रहा है, वैसे जस्ट फॉर नॉलेज आपको बता रहा हूँ, three point five percent, S L R आपका चल रहा है एटीन परसेंट, ठीक है जी। और रेपो रेट आपका चल रहा है फोर परसेंट और रिवर्स रेपो रेट आपका चल रहा है थ्री पॉइंट थ्री फाइव परसेंट, ठीक है। ये रेपो रेट हमारे को यहाँ पर काम आएगा इस क्वेश्चन को समझने के लिए, ठीक है। अब देखो आरबीआई कहता है सभी बैंक्स को कि आपको एक एनडीटीएल ना मैनेज करके चलना है। मतलब ये एनडीटीएल क्या है, वही हमने प्रीवियस क्वेश्चन में समझा कि आपके पास जो डिमांड डिपॉजिट आ रहा है, आपके पास जो टाइम डिपॉजिट आ रहा है, ठीक है, हमें नहीं पता आपको बिजनेस करना है, ठीक है। बैंक ऑब्वियसली बिजनेस करने के लिए बैठे हैं। अगर आप बैंक में जाओ और बैंक वालों को कहो मुझे लोन दे दो, क्या वो आपको ऐसे लोन देते हैं? नहीं देते ना। बैंक वाले बिजनेस करने के लिए बैठे हैं, ठीक है। अब डिमांड और टाइम लाइबिलिटी के अकॉर्डिंगली आरबीआई ने कंडीशन रख दी कि आपको मान लो यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ तो दिन के, या ऐसे समझ लो कि हंड्रेड रुपीज़ तो एनडीटीएल आपको मैनेज करके चलना ही होगा, ठीक है।
अब यहाँ मान लो कि एक बैंक था जिसका नाम था पीएनबी, ठीक है, मेरा फेवरेट बैंक है, मैं इसी को एग्जांपल में लेता हूँ, ठीक है। और पीएनबी के पास हंड्रेड रुपीज़ का कहीं से भी अरेंजमेंट नहीं हो पाया, ठीक है, तो वो क्या करेगा इस कंडीशन में, आरबीआई के पास जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम आरबीआई लेते हैं एग्जाम्पल के तौर में, ठीक है, तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो वो आरबीआई से रेपो रेट के अकॉर्डिंगली कुछ पैसा लोन पे ले लेगा। रेपो रेट क्या होता है कि आरबीआई से कोई भी अगर commercial bank short term basis पे लोन लेता है और उस पर आरबीआई जो इंटरेस्ट रेट लगाता है उसको हम रेपो रेट कहते हैं, ठीक है। तो पीएनबी ने आरबीआई से रेपो रेट लिया और रेपो रेट में क्या है कि आप जो एसएलआर में आपके पास गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हैं उसको आप कोलेटरल नहीं रख सकते। तो पीएनबी ने लोन ले लिया, फिर भी एनडीटीएल फुलफिल नहीं हो पा रहा, ठीक है। अब पीएनबी के पास कौन सी कंडीशन है कि वो एनडीटीएल को फुलफिल कर पाए, चाहे वो किसी से लोन ही क्यों ना ले, ठीक है। तो 2012 से ये कंडीशन आई है, आरबीआई ने निकाली है कि आप एमएसएफ पर भी लोन ले सकते हो, लेकिन एमएसएफ पे अगर आप लोन लोगे ना तो उसका जो इंटरेस्ट होगा वो रेपो रेट से हमेशा से ज़्यादा होगा। वैसे ही रेपो रेट से वन परसेंट होता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू ECONOMY की कंडीशन ये वेरी करता रहता है। जैसे आज की डेट में रेपो रेट फोर परसेंट चल रहा है और मैंने आपको बताया एमएसएफ चल रहा है फोर पॉइंट टू फाइव परसेंट। ये देश की ECONOMY के ऊपर डिपेंड करता है कहीं ना कहीं ये रेट जो भी होते हैं। बाय मंथली मॉनेटरी पॉलिसी अगर आप देखते हो, न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो डेफिनेटली इस पॉइंट को आप समझ पाओगे, ठीक है। अब एम एस एम एस एफ के अकॉर्डिंगली क्या होता है कि ओवरनाइट आप पैसा ले सकते हो, ठीक है। स्टेटमेंट हमने शायद इसकी मैंने पढ़ी नहीं थी, चलिए। It will help in reducing volatility volatility in overnight lending rate in the interbank market, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट क्या है, the borrowing under the MSF should be over and above the statutory liquidity requirement, ठीक है। तो एमएसएफ के अकॉर्डिंगली आपको ओवरनाइट लेंडिंग रेट में ये पैसा लेना है, मतलब 12 घंटे के लिए अगर आप पैसा लेते हो, ठीक है, तो आपको रेट कितना देना पड़ेगा, 4.25%, ठीक है। तो ये क्या है, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी, जो कब से आया था, सिंस ट्वेंटी दो हज़ार बारह से, ठीक है। और 12 घंटे के लिए भी ले सकते हो, 24 घंटे के लिए भी ले सकते हो लोन ओवरनाइट, ठीक है, आरबीआई से। और यहाँ पर एक कंडीशन याद रखना, इसका एक कंडीशन आपको याद रखनी है कि मिनिमम लोन कितना ले सकता है कोई भी बैंक एमएसएफ पे, वन करोड़ का। अब मैक्सिमम कितना ले सकता है वो डिपेंड करेगा कि उसके पास कोलेटरल कितना रखने के लिए, ठीक है। कोलेटरल के तौर पे वो यहाँ पर गवर्नमेंट सिक्योरिटी को यूज़ कर सकता है, ठीक है। वैसे अगर वो लोन लेना चाहता है, मान लो कि ऐसे ऐसे समझ लो कि एनडीटीएल उसका कम पड़ रहा है एक करोड़ दस लाख, क्या वो ये लोन ले सकता है? नहीं ले सकता, क्योंकि उसको या तो एक करोड़ लेना होगा या फिर मल्टीपल लेना होगा एक करोड़ का, दो करोड़ ले ले, तीन करोड़ ले ले, मतलब मल्टीपल होना चाहिए एक करोड़ का, ठीक है। तो कंडीशन आपको समझ में आ गई। यहाँ पर सिक्स क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ए, फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर आपकी सही हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following should be consider for the Pigovian taxation. अब पिगोवियन टैक्सेशन ये भी नई सी एक टर्म है, इसको एक बार समझ लेते हैं। अच्छा, इसको ऐसे समझो, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। <clears throat> मान लो कि यहाँ पर कोई पर्सन टैक्स टैक्स नहीं सिगरेट पी रहा है, इसका नाम है रमेश, ठीक है। अब रमेश भाई सब सिगरेट पी रहे हैं और यहाँ पर मान लो मैं खड़ा हूँ और चलिए मेरा नाम यहाँ पर मान लो सर, ठीक है, यहाँ पर मैं खड़ा हूँ और ये रमेश भाई सब सिगरेट पी रहे हैं और मैं बिल्कुल आराम से खड़ा हूँ और इसकी सिगरेट पीने की वजह से मुझे भी कहीं ना कहीं मेरे भी लंग्स अफेक्ट कर रहे हैं, मुझे भी कहीं ना कहीं सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। अब सिगरेट ये पी रहा है, अफेक्ट मुझे हो रहा है, ठीक है। ये ऐसे समझ लो कि एक रमेश के पास बहुत ज़बरदस्त कार है, ठीक है, मान लो दस कार हैं इसके पास और मेरे पास एक भी कार नहीं है, ठीक है। अब इसकी कार से जो पॉल्यूशन हो रहा है उससे मुझे दिक्कत हो रही है, ठीक है। अब मुझे जो दिक्कत हो रही है, अब मैं किसके पास जाऊँगा फरियाद लेकर, तो मैं ऑब्वियसली गवर्नमेंट के पास जाऊंगा। मैं कहूँगा कि ये भाई साहब सिगरेट पी रहे थे और पब्लिकली सिगरेट पी रहे हैं, या तो इनकी सिगरेट पीना बंद करवाओ, आ, मेरे को मेरे लंग्स अफेक्ट हो रहे हैं, या फिर कार चलना बंद कराओ क्योंकि मेरे पास कार नहीं है, ठीक है। अब ये तो कोई ऐसा पॉइंट नहीं बना, ठीक है। अब स्टेटमेंट के अकॉर्डिंगली देखते हैं कौन सा आंसर सही हो जाएगा। कंजप्शन ऑफ सिगरेट, अब आपको कि सर सिगरेट का एग्जाम्पल ही है, यही स्टेटमेंट सही है, नहीं, अब क्वेश्चन को समझिए। सेकंड स्टेटमेंट है research for new technology, C burning of fossil fuels and D है restoration of lost culture heritage, ठीक है। अब सिगरेट पी या फिर मान लो कि यहाँ पर कार चली, जो पॉल्यूशन हुआ उसके अकॉर्डिंगली हमारी गवर्नमेंट क्या करती है, काफ़ी ह्यूज टैक्स लगा देती है। जैसे आपने देखा होगा ना, सिगरेट पर काफ़ी अच्छा खासा टैक्स लगाती है हमारी गवर्नमेंट, जो भी हैजिडियस प्रोडक्ट होते हैं उनके ऊपर टैक्स लगाया जाता है, कंपनी के ऊपर भी और लोगों के ऊपर भी, ठीक है। या फिर आपने एक टैक्स सुना होगा कार्बन टैक्स, ठीक है, एनवायरनमेंट को क्लीन करने के लिए, ठीक है, उसी को ही बेसिकली क्या कहा जाता है, पिगोवियन टैक्सेशन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, consumption of cigarette and burning of fossil fuels, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following term is not a financial term. अब देखो आप गैप के लेक्चर्स लगा रहे हो तो डेफिनेटली आपको पता लग गया होगा कि फाइनेंशियल टर्म कौन सी है कौन सी नहीं है, ठीक है। चलिए एक बार ऑप्शन में देख लेते हैं। इन्वेस्टमेंट क्या फाइनेंशियल टर्म है, B core banking solution, C R T G S real time gross settlement, ये एक पेमेंट इंटर या पेमेंट गेटवे है जिसके थ्रू आप पेमेंट सेंड कर सकते हो मिनिमम टू लाख रुपीज़ तक की, ठीक है। इसको हमने डिस्कस भी किया हुआ है इकोनॉमिक्स के क्वेश्चंस में, ठीक है। और डी है ऑल द अबव. क्या इसमें से कोई भी फाइनेंशियल टर्म नहीं है? बिल्कुल, इसमें से कोई भी आपकी फाइनेंशियल टर्म नहीं है। फाइनेंशियल टर्म होती है account payable, account receivable, assets, balance sheets, cash flow, ठीक है, ये आपकी फाइनेंशियल टर्म्स होती हैं। तो इन तीनों में से कोई भी आपकी फाइनेंशियल टर्म नहीं है, ठीक है। चलिए डी इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, बाकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पर देख लेना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है when the price of commodity goods and service start decline consistently the phenomena is known as. देखो आ, कोई भी चीज़ का प्राइस है, मान लो कि आप मार्केट जा रहे हो और मार्केट जाने के बाद आपने देखा यहाँ पर तो भयंकर प्राइस गिर रहे हैं, ठीक है। मान लो कि जैसे आप दाल लेने जा रहे हो, यहाँ पर पहले दाल मिल रही थी हंड्रेड रुपीज़ पर के जी, अब मिल रही है तीस रुपये पर के जी, और ये भी लोग कोई ख़रीद नहीं रहे हैं। तो कंसिस्टेंटली कमोडिटी और जो गुड एंड सर्विस जो भी है उसकी प्राइस आपके गिर रहे हैं। इस फिनोमिना को हम क्या कहेंगे? Discount field, deflation, negative growth या फिर मार्केट कैपिटलिज्म। ध्यान से समझिए इस क्वेश्चन को और वीडियो को पोस्ट कीजिए, इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कीजिए। इस क्वेश्चन का सही आंसर है गाइस डिफ्लेशन। इन्फ्लेशन के केस में जो हमारा प्राइस है वो कंसिस्टेंटली बढ़ता रहता है और डिफ्लेशन के केस में कंसिस्टेंटली, कंसिस्टेंटली डिक्लाइन पे हमें देखने को मिलता है। तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है जी। एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन में एक बार इसको देख लेना, डिफ्लेशन क्या होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट और आज का हम लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन को मैं पहले बहुत बार एक्सप्लेन करवा चुका हूँ और यही स्टेटमेंट के साथ आप इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कर पाएंगे। In which year the Indian rupee was devalued two times within a month, ठीक है। अब ये क्वेश्चन हमने बहुत बार डिस्कस करा है, इसके अकॉर्डिंगली इसका ऑप्शन देखना कौन सा सही हो जाएगा। ए है 1990, बी है 1991, सी है 1994 एंड डी है 1999। हमारे देश की ECONOMY की हालत कब ख़राब हुई थी? 1991 में। और हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं एलपीजी रिफॉर्म्स, है ना। एलपीजी रिफॉर्म्स में हमने क्या करा था, बहुत अच्छी अच्छी हम न्यू स्कीम्स लेकर आए थे इकोनॉमिक्स को स्टैंड बाय करने के लिए, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ठीक है। ये हम बहुत अच्छे से डिस्कस कर चुके। और 1991 में इंडिया ने बहुत ही बुरी हालत फेस करी थी, ठीक है। बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस आया था यहाँ पर और डिवोल्यूशन देखने को मिला था हमारी करेंसी का, ठीक है जी। हाई इन्फ्लेशन हो गया था एकदम से, लो ग्रोथ रेट थी हमारी जीडीपी की, ठीक है जी। फॉरेन रिजर्व हमारे पास मात्र 21 दिन का बचा था, ठीक है जी। और अगर हम कुछ भी परचेज़ करते तो सिर्फ और सिर्फ 21 दिन तक ही परचेज़ कर पाते, ठीक है। तो 1991 में हमारे देश की हालत खस्ता हुई थी, ठीक है। चलिए, होपफुली आपको इस सेशन में जितने भी क्वेश्चन हमने डिस्कस करे हैं सभी के सभी अच्छे से समझ में आए होंगे। इन केस अगर आपका कोई भी डाउट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स पोस्ट करिएगा, ठीक है। और जैसे कि हर बार की तरह मैं आपको बोलता हूँ, अपना ध्यान रखिएगा और ज़रूरत हो तभी बाहर जाइए, क्योंकि अभी के लिए आप सब जानते हैं देश में जो कोरोना वायरस के हालात हैं वो बहुत ही ख़तरनाक है, ठीक है। हालांकि अभी के लिए डिक्लाइन केसेस हो रहे हैं, बट अच्छी बात है अगर आप ऐसे ही घर में बने रहेंगे और पढ़ते रहेंगे तो केसेस बहुत जल्दी कम होंगे और हमारा देश पहले की तरह आ, बिल्कुल स्वस्थ और अच्छी लाइफ जी पाएगा, ठीक है, हमारे देश का हर नागरिक। चलिए, थैंक यू सो मच।